गुम्टा में नशे की हालत में पीट पीट कर हत्या कर देना आम बात हो गई है मामला जुला की चैनपूर प्रकंड की चैनपूर स्थित मीशिन हाता नदी टोली निवासी 36 वर्षी जीवन कुजूर शराब के नशे में धूत होकर 35 वर्षी पत्ती सभीता कुजूर की लाठी डंडे से पीट पीट कर हत्या कर दी है जिससे साबित होता है कि मौत घटना स्थल पर ही हो गए लोगों ने बताया कि जीवन कुजूर अक्सर शराब के नशे में रहता था और अपनी पत्नी के साथ मारपीट किया करता था मंगलवार की देरात मृत का सवीता कुजूर घर के बगल में हो रहे कारिक्रम में शामिल होने के लिए जा रही थी उसी समय उसका पत्ती घर पर ही था और पत्नी को जानी सी रोका जिसके बाद घर पर लाठी जंडे से मारपीट करने लगा जिससे साबित की मौत घटना स्थल पर ही हो गई इधर मामले को लेकर चैनपूर थाना प्रभारी अमिचोदरी ने बतलाया कि मामला दोनों पत्ती पत्नी के बीच का है दोनों आपस में लडाई जगडा करते रहते थे जिससे नैशे में धूत होकर लाठी जंडे से पीट-पीट कर हत्या कर दी वहीं चैनपूर पुलिस ने तफ्त्रित कारेभाई करते वेश आरोपी को उसके घर से गिरफतार कर लिया है और शेव को पोस्ट मार्चम के लिए गुमला भेज दिया पी न्यूस के लिए गुमला से अजीत सौनी की रिपोर्ट आशा उसको करना चाहिए तो नसा में होने की करण अपना पत्नी को मार दिया तो यह क्या हमेशा होते रहता है बराबर का कहान नहीं है डेली को यह घुसता भी नहीं तहीं नहीं तो बाल बच्छा को पालती थे या अपनो श्मीलिया खाने के लिए कि अधा जूट नहुंद का माता था फ़लिक ए के लाम है किसका अफ़ा समयन कर जूदर तो लोकों किल दराकिया कि एक नहीं बता सकते हैं लेकिन आपक बहुत है कि और दृटम पर नश्वाय। शनार कि आप गूआ से नुट्राइजा। किस बात को दो कि लगाई होता था था यह तो कि तो बताग हो नशीम तर दो दो रहते हैं से किस तरह से तिक जीसमें लगाई होता था कि अभण नहीं का सकते हैं यहां अभणाई तो होता है कि अनभाव को और नहीं कि अनुरा नाम है अनुरेजन कुझ ओर देखिए अधसुबह करीब साथ 8-6-6 साथ करीब में हम लोगों को पोन पर सूचना मिले कि नदी महलाकर के जगह है थाना से करीब अधसर दो किलिमेटर होगा वहां पर पती ने अपने पतनी की हत्या कर दी है जहां हम लोग गटना स्वर पर गए तो आस पास के लोगों से घर में जो बुड़े आदमी थे हम से हम लोग हमने पूछा तो नहीं बताया कि पती पतनी अकसर आपस में लड़ाई जगडा किया कर कि इसको वहां से ले आया और गुस्से में घर में फिर डंडे से पुरा मारा इससे के रातमों दम तोड़ दी यही बात है बस अब पतनी कि बीच के लड़ाई से ही हुआ है कांट जो भी वा है और किसी तीसरे आपमी के इसमें हाथ महीं है